x square ये भी 0 से infinity ऐसा ही है तो ये क्या आज आएगा देखें जी आप लोग 1 divided by 1 minus a square very good सर ये कितना आज आएगा अच्छा पहले एक साथ कर लेंगे ना दोनों को क्यों एक एक करके limit लगानी तो 0 से infinity dx 1 plus x square minus यहां से a square common ले लें आप लोग क्या कहते हूँ तो ये कितना बचेगा 0 से infinity dx a square common ले लूँगा तो यहां बचेगा साथ जी 1 by a square very good plus में x square ऐसा ही बचेगा अब देखें जी आप लगाए ज़रा formula किसके 10 inverse के किसके लगाए 10 inverse के तो यह होजे आएगा 10 inverse very good x minus साजी कितना आता है 1 by